Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta.
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Shahrukh khan की फिल्म ZERO से अर्ली अपडेट्स आई है हमारे पास इसके बारे में। सबसे पहले आपको बता दूं कि आप इस पूरी न्यूज को जरूर देखें, इससे आप पूरी न्यूज समझ पाएंगे। जैसा कि दोस्तों, इस फिल्म को 21 दिसंबर को रिलीज किया गया था, यानी कि आज 5 दिन हो चुके हैं इस फिल्म को रिलीज हुए। हालांकि रिलीज से लेकर अभी तक इस फिल्म को लेकर काफी उतार चढ़ाव देखने को मिला है। फिल्म के पहले 3 दिनों का कलेक्शन लगभग 20 करोड़ के आसपास ही रहा। वहीं दोस्तों, चौथे दिन का कलेक्शन जो कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, उसके हिसाब से बॉक्स ऑफिस पर भारी गिरावट देखने को मिला। हालांकि चौथे दिन के कलेक्शन की फाइनल रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है, आते ही हम आपको जल्द ही अपडेट करेंगे। पर हमारे पास आई रिपोर्ट्स के अनुसार लगभग चौथे दिन का कलेक्शन 8.5 से 9 करोड़ तक का था। और आज दोस्तों इस फिल्म का 5वां दिन है और सबसे बड़ी बात यह है कि आज Christmas Day है, जिसकी वजह से इस फिल्म को रिलीज किया गया था। एक्सपर्ट के मुताबिक आज इस फिल्म का कलेक्शन रिकॉर्ड तोड़ होगा, क्योंकि दोस्तों भले ही इस फिल्म को क्रिटिक्स के द्वारा खराब रिव्यू मिला हो, लेकिन फैंस इस फिल्म को पूरा Support कर रहे हैं और इस हिसाब से ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित होने की उम्मीद लगा रहे हैं। शाहरुख का कहना है कि इस फिल्म में शाहरुख, कटरीना और अनुष्का तीनों ने ही खूब इंटरटेन किया है और जहां क्रिटिक्स को इस फिल्म की कहानी बिना लॉजिक के लगी, वहीं फैंस को इस फिल्म में पूरा लॉजिक लग रहा है। फैंस ने कहा कि स्क्रीन प्ले से लेकर हर चीज इस फिल्म में लॉजिक की है और ज्यादातर फैंस इस फिल्म को 5 में से 5 स्टार ही दे रहे हैं। और ये तो कंफर्म है कि आज Christmas Day के दिन इस फिल्म की कलेक्शन ताबड़तोड़ होने वाली है। पर दोस्तों 200 करोड़ के बजट से बनी ये फिल्म जिसने 4 दिनों में 100 करोड़ का भी आंकड़ा पार नहीं किया है, और इस हिसाब से आपको क्या लगता है कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हो पाएगी या नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और हमारे ये न्यूज अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें।
Subscribe my channel and press the bell icon.